आज के एपिसोड में हम जानने वाले हैं जब जियोंग और लीदान की पहली मुलाकात हुई थी। जी हाँ, लीदान और जियोंग की मुलाकात जियोंग के द्वारा प्री प्लान थी। तो चलिए फ्लैशबैक में चलते हैं। जियोंग को जीवन टेक्स्ट करता है कि मेरे बाहर आना मत भूलना। जियोंग कहता है मैं बिजी हूँ। जीवन कहता है चिंता मत करो, हम बाहर देर रात तक खुले रखते हैं, इसलिए तुम आ जाना। जियोंग और जीवन काफ़ी कंफ्यूजिंग है, इसलिए हम जियोंग को जियोंग और जीवन को वनजे बुलाने वाले हैं। वनजे कहता है मैंने तुम्हें काफ़ी दिनों बाद में देखा है जियोंग, तुम तो बड़े बिजी आदमी हो। एक दूसरा लड़का कहता है वनजे का बार बहुत ही सुंदर है ना। जियोंग कहता है हाँ है तो। सभी लोग उससे पूछते तुम्हारी फैमिली क्या कर रही है। जियोंग कहता है पता नहीं, शायद वो जिंदा ही होंगे। वो लोग उससे आलतू फालतू की बातें कर रहे होते हैं। जियोंग वहाँ से उठकर बाथरूम की ओर जाता है। तभी उसे आवाज़ें आ रही होती है कि जैसे कोई बड़ा लड़का किसी छोटे लड़के को हैरेस कर रहा हो। जियोंग दरवाजे को किक करता है। अंदर से आवाज़ आती है क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी। तभी वहाँ एक यूमिन नाम का बंदा आता और कहता है क्या तुम्हें कोई प्रॉब्लम है। जियोंग कहता है मैं इस दरवाजे के लिए पे कर दूंगा, लेकिन अंदर कौन बस्टार्ड है उसे बाहर निकालो। यूमिन कहता है तुम इसे अंदर कैसे जा सकते हो। जियोंग उसे किक करने लगता है। अंदर वाला लड़का कहता है दरवाज़ा बजाना बंद करो, मैं दरवाज़ा खोल रहा हूँ। दरवाज़ा खुलता है और वो लड़का कहता है तुम ये कर क्या रहे हो, मैं अपने पार्टनर को किस कर रहा था, तुम्हें क्या प्रॉब्लम है। वहाँ सामने ली दान बैठा होता है। जियोंग पूछता है कि क्या तुम माइनर हो। लड़का कहता है नहीं वो एडल्ट है। लीदान उसे बताओ। लीदान कहते हैं हाँ मैं एडल्ट हूँ, मैं बीस से ज़्यादा का हूँ। जियोंग लीदान से पूछता है क्या ये तुम्हारा पार्टनर है। लीदान कहता है अब नहीं है, हमने तीस मिनट पहले ही ब्रेकअप कर लिया। लड़का कहता है क्या मतलब हमने ब्रेकअप कर लिया, तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारे कहने पर से ये ब्रेकअप हो जाएगा। लीदान मेरी ओर देखो। लीदान कांपने लगता है। लड़का कहता है मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं लीदान, तुम सिर्फ मेरे हो। जियोंग उस लड़के को वहां से हटाता है। सभी लोग उनको देखकर बातें बनाने लग जाते हैं। लड़का कहता है यहाँ कोई गेम चल रहा है क्या, भागो यहाँ से। तभी वह वोंजी आता है और कहता है अरे एक मिनट, यहाँ हो क्या रहा है। यूमिन यहाँ क्या हो रहा है। यूमिन कहता है मैं माफ़ी मांगता हूँ, यहाँ थोड़ी सी कोई बहस हो गई थी, इस आदमी ने दरवाज़ा तोड़ दिया। I think वो चेक करना चाहता था कि अंदर क्या चल रहा है। वोंजी कहता है हे तुमने दरवाज़ा तोड़ दिया। जियोंग कहता है तुम कम से कम इस दरवाजे की कीमत तो चुका ही दोगे, तुम ऐसे मैनेज करोगे अपने बार को।
ऐसे संभाला जाता है बिजनेस। वोनजी कहता है ओके ओके, ज़्यादा ज्ञान मत दो, पर पहले बताओ तो सही यहाँ हुआ क्या था। जियोंग कहता है मैंने एक क्राइम होते देखा, ये क्राइम एक डोमेस्टिक वायलेंस जैसा लग रहा था। लड़का कहता है हे, क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि मैंने इसे पंच भी किया है? जियोंग कहता है किसी को फिजिकली मारना ही वायलेंस नहीं होता है। वोनजी कहता है तुम लोगों को लड़ना है तो बाहर जाकर लड़ लो, मैं पुलिस बुला देता हूँ। सभी लोग वहाँ से चले जाते हैं। जियोंग कहता है सब चले गए हैं, अब तुम बाहर आ सकते हो। लीदान बहुत ही ज़्यादा घबराया हुआ होता है। वह जब उठता है तो उसका पैर मुड़ जाता है और वह जियोंग की बाहों में गिर जाता है। जियोंग कहता है क्या तुम ठीक हो? लीदान में से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही होती है उसके फेरोमोन से, क्योंकि वो अपनी हीटिंग साइकिल में चल रहा होता है। लीदन कहता है थैंक यू. जियोंग उसे उस वक्त देखता ही रह जाता है। उस दिन के बाद में जियोंग बार बार उस, उस बार में आने लगता है। वोंजे पूछता है तुम हमेशा ही बार में क्यों चले आते हो? जियोंग कहता है क्या तुम्हें कोई प्रॉब्लम है? वोंजे कहता है नहीं, मुझे तो तुम्हें थैंक्स कहना चाहिए, तुम्हारे यहाँ बैठने से ही मेरे बार के सारे फर्नीचर और इंटीरियर बदल चुके हैं। तुम्हें पता है तुम बिल्कुल एक सजावट की चीज़ जैसे हो, तुम्हें देखते ही लोग खींचे चले जाते हैं। जियोंग कहता है तब तो ठीक ही है, मैं यहीं आता रहूँगा। वोंजी कहता है वैसे तो ठीक ही है कि तुम यहाँ आते रहते हो, लेकिन ये कुछ वियर्ड नहीं है कि तुम यहाँ रोज़ाना आ जाते हो? तुम ऐसे लड़के हो तो नहीं जिसे पार्टी और ड्रिंक करना पसंद हो, और तुम यहाँ हमेशा अकेले आते हो। क्या ऐसा है कि तुम मुझे लाइक तो नहीं करते? जियोंग उसे इस बात पर बहुत ही अजीब सा रिएक्शन देता है। वोंजी हंसने लगता है और कहता है काश हमारे दोस्त यहाँ होते, वो तुम्हारा चेहरा देखकर हंसने लग जाते। काम डाउन मैन, मेरे पास कोई है जिसे मैं पसंद करता हूँ। वैसे जियोंग, दान ने कहा है कि वो यहाँ कुछ दिनों के लिए नहीं आ सकता। जियोंग कहता तो मैं क्या करूँ? वोंजी कहता तुम्हें देखकर ऐसा लगता है कि तुम उसके लिए वेट करते रहते हो। जियोंग कहता वो क्यों नहीं आ सकता? वोंजी कहता है मैंने सुना है कि उससे कोई नाइट शिफ्ट वाली पार्ट टाइम जॉब मिल गई है, इसलिए वह एक दो महीने तक यहाँ नहीं आ पाएगा। जियोंग कहता है आर यू सीरियस? तुम अपने कस्टमर की प्राइवेट इंफॉर्मेशन किसी को कैसे बता सकते हो? वोंजी कहता है पर तुम्ही ने तो पूछा था। जियोंग कहता है हाँ मैंने पूछा और तुमने बता दिया, ऐसे चलाते हैं बिजनेस? वोंजी कहता है ऑल राइट, मैं समझ गया, मैं अब से ध्यान रखूँगा और मैं तुम्हारे अलावा किसी को नहीं बताऊंगा। एनीवे, तुम्हें उसे स्टॉक नहीं करना चाहिए, अगर तुम्हें वो पसंद है तो जाकर बात करो। यह सुनकर जियोंग को खांसी आने लगती है। वोंजी कहता है मुझे नहीं लगता कि वो तुम्हें रिजेक्ट करेगा। जियोंग कहता है वो सिर्फ बीस साल का है, मैं कैसे कह सकता हूँ उससे? वोंजी कहता है मेरे हिसाब से एज गैप में और भी ज़्यादा मज़ा आता है। यूमिन कहता है एज डिफरेंस उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है।
तुम क्या फीलिंग्स रखते हो वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये सुनकर जियोंग खुश हो जाता है और कहता है, देखा उसने क्या कहा? वोंजे कहता है हाँ तो तुम ये मुझे क्यों बता रहे हो? ऐसा लग रहा है जैसे यूमिन ने ये सब तुम्हारे लिए ही कहा था। जियोंग कहता है, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। वोंजे कहता है, तुम्हें पता है मैं जितने भी लोगों को यहाँ आने से बैन कर चुका हूँ उनमें से लगभग आधे लोग लीदान को परेशान कर चुके हैं। उनकी एज और स्वभाव सबके अलग अलग थे। पता नहीं क्यों हमारे लीदान को वो अकेला क्यों नहीं छोड़ सकते। बेचारा दान। जियोंग कहता है, तुम्हें उसके इसे फर्स्ट नेम से बुलाना बंद कर देना चाहिए। वोंजे कहता है, क्या तुम जेलस हो रहे हो? मैं तो कहूँगा मेरा प्यारा दान। जियोंग वहाँ से उठकर जाने लगता है और कहता है, व्हाट एवर। वोंजे कहता है, तुम जा रहे हो? जियोंग कहता है, मैं स्मोक करने जा रहा हूँ। बार के बैकयार्ड में लीदान का बॉयफ्रेंड उससे कहता है कि तुम इसने शेमलेस कैसे हो सकते हो? तुम मेरा घर छोड़कर जाने की बात कर रहे हो? लीदान कहता है, क्या मेरा जवाब तुम्हें एक बार में सुनाई नहीं देता? मुझे नहीं पता कि तुमने मुझे यहाँ कैसे ढूंढा, लेकिन मेरा आंसर नहीं बदलने वाला। लड़का कहता है, क्या तुम्हें सच में कोई शेम नहीं है? मैंने तुम्हारे कपड़े और शूज़ के लिए पे किया, तुम्हारे लिए खाना मंगाया, तुम्हें पता है ना? लीदान कहता है, तो क्या मुझे वो सब चुकाना होगा? मुझे नहीं पता कि तुम्हें पैसों की इतनी ज़्यादा ज़रूरत है। लड़का उसे पैसे देता है। लीदान कहता है, मैंने कहा ना मुझे ये सब नहीं चाहिए, तुम मुझे पुश क्यों कर रहे हो? लड़का कहता है, तुम्हें क्या लगता है ये सिर्फ पैसों के लिए है? मुझे छोड़कर तुम कहाँ जाओगे? लीदान कहता है, उसकी चिंता तुम मत करो, मेरे पास और भी बहुत सारे लोग हैं जो मेरा ध्यान रख सकते हैं और मैं खुद भी पैसा कमाता हूँ। मुझे एक अच्छी डिलीवरी वाली जॉब मिल गई है। लड़का कहता है, साफ साफ बोलो ना कि तुम अपनी प्राइस बढ़ाना चाहते हो। तुम बोलो तुम्हें क्या चाहिए, मैं तुम्हारी लग्जरीज और भी बढ़ा दूंगा। लीदान कहता है, जिस इंसान से तुम्हारी एंगेजमेंट हुई है क्या उसे इस बारे में पता है? लड़का कहता है, तुम इस बारे में भी क्यों बात कर रहे हो? मैंने कहा ना तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। लीदान कहता है, पर ये मेरे लिए मायने रखता है, तुम उन्हें धोखा दे रहे हो। लड़का कहता है, तो इसीलिए तुम मुझे छोड़कर जा रहे हो? लीदान पूछता है, क्या तुम मुझे लाइक करते हो? लड़का कहता है, क्या तुम मजाक कर रहे हो? लीदान कहता है, देखा तुम मुझे मेरी बिल्कुल भी केयर नहीं करते, तो तुम अब मुझे क्यों रोक रहे हो? लड़का कहता है, हे लीदान। लीदान कहता है, तुम शादी करने वाले हो और तुम मुझसे बहुत बड़े भी हो, तुम्हें इस तरीके के गेम्स खेलना बंद कर देना चाहिए और अभी तक तुमने जो भी किया उसके लिए thanks. वो लड़का उसे स्लैप करने वाला होता है कि तभी वहाँ जियोंग आता है। लड़का कहता है, तुम्हें क्या लग रहा है कि मैं तुमसे चिपक रहा हूँ?
मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, इसलिए मेरे पास रोते हुए मत आना। अब हमारा किस्सा यहीं ख़त्म है। देखते हैं मेरे बिना तुम क्या करते हो। वो लड़का वहाँ से जाते हुए सोचता है, अब देखना तुम्हारे साथ क्या करता हूँ। अब वहाँ सिर्फ जियोंग और लीदान बसते हैं। जियोंग का लाइटर काम नहीं कर रहा होता है। लीदान उसकी ओर आता है और कहता है, क्या तुम्हें लाइटर चाहिए? जियोंग फिर से उसके फेरोमोन्स में खो जाता है। लीदान उसे अपना लाइटर देता है और कहता है, मेरे पास एक और है, इसलिए तुम इसे रख सकते हो। जियोंग सोचता है, ये कितना अजीब है कि मुझे वो चाहिए। इस बात को काफ़ी दिन बीत जाते हैं और जियोंग अब उस बार में जाना भी बंद कर देता है क्योंकि वो उसे बुलाने की कोशिश करता है, पर वह जितना उसे बुलाना चाहता है लीदान उसे उतना ही याद आता है। कुछ दिनों बाद में वह बार में जाता है। वोंजी कहता है, अरे आज तुम आ गए, तुम्हारा चेहरा इतना लटका हुआ क्यों है? जियोंग कहता है, अगर वो इस बार में कभी नहीं आया तो? वोंजी कहता है, ये तुम्हारी ही गलती है, तुमने उससे बात क्यों नहीं की? जियोंग सोचता है, शायद मुझे उससे बात कर ही लेनी चाहिए थी। अगर मुझे वो दोबारा नहीं मिला तो मैं क्या करूँगा? मुझे उसे किसी न किसी तरीके से अपना बनाना होगा। तभी उसे लीदान का एक्स बॉयफ्रेंड याद आता है। जियोंग सोचता है, नहीं, अगर मैं ऐसा करूँगा तो उसके एक्स और मुझ में फ़र्क ही क्या रह जाएगा। मैं उसे इस तरह तकलीफ़ नहीं देना चाहता। तभी वहाँ लीदान आता है। जियोंग सोचता है, इसके फिरोमोन्स इतने स्ट्रॉन्ग क्यों हैं? जियोंग उसके गाला पर हाथ लगाता है और कहता है, तुम में से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। लीदान पीछे हट जाता है और इस चक्कर में वह गिर जाता है। जियोंग पूछता है, हे क्या तुम ठीक हो? जियोंग सोचता है, उसकी हेल्प करने के बजाय मैंने तो चीज़ें और ज़्यादा ख़राब कर दी। डैम, इसके फिरोमोन्स कितने स्ट्रॉन्ग हैं। वहाँ सभी लोग लीदान को घूरने लगते हैं, इसलिए जियोंग उसे अपना कोट पहना देता है और कहता है, कुछ देर के लिए बस ऐसे ही रहो। जियोंग उसे अपनी गोद में उठाता है। वोंजी कहता है, तुम कहाँ जा रहे हो उसे लेकर? जियोंग कहता है, मैं उसे यहाँ ऐसे नहीं छोड़ सकता इतने जाहिल आदमियों के बीच में। तुम्हें दिखता नहीं इसकी हीट साइकिल चल रही है? वोंजी कहता है, क्या तुम इसे घर ले जा रहे हो? जियोंग कहता है, नहीं, मैं एक होटल जा रहा हूँ। वोंजी कहता है, क्या तुम पागल हो? जियोंग कहता है, तुम क्या बात कर रहे हो, ये बीमार है, मैं डॉक्टर को बुलाने वाला हूँ और मेक श्योर करूँगा कि इसे हर्ट ना हो। वोंजी कहते हैं, हाँ हाँ, मैं एक भेड़िए के साथ एक खरगोश को कैसे छोड़ दूँ? मैं तुम्हारे जैसे अल्फा मैन पर कैसे भरोसा कर लूँ जो एक ओमेगा को उसकी हीट में से ले जा रहा है? मुझे पता है कि तुम ऐसे इंसान नहीं हो, पर क्या तुम्हें अपने आप पर भरोसा है कि तुम अपने आप को कंट्रोल कर पाओगे? जियोंग कहता है, कंट्रोल खोने से पहले मैं अपने आप को मार डालूंगा, लेकिन ऐसी हरकत कभी नहीं करूंगा। वोंजी कहता है, तो एक काम करना, एक घंटे में मुझे फ़ोन करना, और अगर तुमने मुझे नहीं किया तो मैं पुलिस को बुला दूंगा। जियोंग कहता है, हाँ हाँ ठीक है। वे एक होटल में आते हैं। जियोंग कहता है, क्या तुम ठीक हो?
तुम्हें ऐसा तो नहीं लग रहा ना कि मैं बुरा आदमी हूँ? लीदान कहता है, इट्स फाइन, यहाँ से मत जाओ। लीदान जियोंग की गोद में बैठता है और कहता है, मेरी मदद करो, मुझे बहुत गर्मी लग रही है। लीदान जियोंग को किस करना स्टार्ट कर देता है और उसके होठों को काट लेता है और उससे कहता है, प्लीज़ क्या तुम मेरे लिए अनड्रेस होगे? जियोंग उसे किस करता है और कहता है, तुम इतने स्वीट कैसे हो सकते हो? मैं अपने आप को कंट्रोल कैसे करूँ? ये मेरे लिए बहुत हार्ड है। जियोंग अपनी लिमिट क्रॉस करने वाला होता है कि उससे पहले ही उसे याद आता है कि वह ऐसा कुछ नहीं कर सकता, इसलिए वह वहाँ से हट जाता है और कहता है, मुझे माफ़ कर दो, तुम जल्दी ठीक हो जाओगे, मैंने डॉक्टर को बुलाया है, तुम्हें कुछ भी नहीं होगा। जियोंग एक कोने में जाकर बैठ जाता है। तभी वहाँ डॉक्टर आती है। जियोंग उसके सामने ही बेहोश हो जाता है। कुछ देर बाद होश आने के बाद जियोंग वहाँ उसके ऑफिस में जाता है। डॉक्टर कहती है, तुम पर लीदान के वन साइडेड इम्प्रिंट लग चुके हैं। जियोंग कहता है, पर मैं हमने ऐसा कुछ भी नहीं किया। डॉक्टर कहती है, इवन दो तुमने कुछ भी नहीं किया है, लेकिन तुमने एक दूसरे को इम्प्रिंट दे दिया है। इम्प्रिंट्स फिरोमोन से लगते हैं, पर कई बार बिना टच किए भी इम्प्रिंट्स लग जाते हैं। एक बार इम्प्रिंट्स लगने के बाद दोनों पार्टनर्स एक दूसरे के फिरोमोन को पहचान लेते हैं। फिर उसके बाद में फिरोमोन्स का असर बढ़ने लगता है। इसके बाद में जो भी पार्टनर्स होंगे वे अल्फ़ा और ओमेगा बन जाएंगे एक दूसरे के लिए। ये सुनने में रोमांटिक लग सकता है, लेकिन ये एक वेडिंग रिंग की तरह बिल्कुल भी नहीं है। यह एक बेड़ियों की तरह है जो कई बार एक पार्टनर को मार भी सकता है और वन साइडेड इम्प्रिंट बहुत ज़्यादा डेंजरस होता है। ये किसी को पागल भी कर सकता है। जियोंग कहता है, क्या आप मुझे दवाई दे सकते हैं? डॉक्टर कहता है, दवाई एक निश्चित सीमा तक काम करती है, ये एक टेम्परेरी रिलीफ होगा, लेकिन अगर तुम्हें ट्रीटमेंट चाहिए तो तुम्हें अपने पार्टनर के फिरोमोन्स चाहिए होंगे। तुम्हारी ओमेगा के साथ क्या रिलेशनशिप है? जियोंग कहता है, कुछ भी नहीं, उसे मेरा नाम भी नहीं पता। डॉक्टर कहता है, अगर तुम्हें लंबी ज़िंदगी जीनी है तो तुम्हें उससे जानना शुरू कर देना चाहिए। जियोंग कहता है, क्या मतलब, क्या मैं मर जाऊंगा?